उमीद है कि आपके साथ कभी ऐसा ना हुआ हूँ, क्या ना हुआ हूँ, वो ये कि आप सफर कर रहे हूँ, चाहे वो बहरी सफर हो, या हवाई जहाज का सफर हो, और उसमें कुछ मुश्किल दरपेश आए उस सूरते हाल में एक नारा ज़रूर लगता है, और वो नारा ये होता है कि वोमेन एंड चिडरन फर्स्ट, यानि के औरतों और बच्चों को पहले सिक्योर किया जाए, उनके लिए हिफाज़ी इगामात पहले उठाई जाएं, बाद में दूसरों की बारी आती है, फिर कमज इसी बारे में है, आज हम एक स्टोरी पढ़ेंगे जो कि जिसका नाम है, बरकें हैड ग्रिल, यानि के वुमेन एंड चिडरन फर्स्ट, ये नारा काईज़ी नारा कब लगाता, आईए, इस स्टोरी में पढ़ते हैं, ये स्टोरी बरकें हैड ग्रिल, जो कि हमारे फर्स्ट एयर चैप्टर का मौजू है, उन्वान है, उसमें होता ये है, कि एक कश्ची जा रही होती है, ब्रिटिश टूप शेप की, यानि के बहरी जहाज, जंगी बहरी जहाज, ये जा रही होते हैं, इंग्लेंड से, Cape Town, South Africa, इसमें तक्री बंद, नौट तक्री बंद, इसमें टोटल अफराद 630, 630 लोग सवार होते हैं, इन 630 लोगों में से, 170, 170 और बच्ची होते हैं, वोमेन एंद चिल्डरन, बाकी 460 हमारे पास सोल्जर्ज होते हैं, ये सोल्जर्ज, उनकी अभी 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 अपनी ही जिंदगी स्टार्ट होई थी, इन एक्स्पियेंस से, ट्रेनिंग ली थी, इन्होंने पॉजी, पॉज में इन्होंने नहीं नहीं शमूरियत हासिल की थी, और ये जा रहे थे, इंग्लेंस से, केप टांट, साउथ अफ्रेका, ये वाक्या, ब्रिकन हेड ग्रिल एक सच्छी कहानी है, जो के पेश आई थी, ट्विंटी सेस्थ, फेब्रियरी, 1851, ब्रिकन हेड जो के एक कश्छी का नाम है, वो कहते हैं के वो आईरन मेड शेप थी, आईरन मेड के साथ साथ, पहले के जमाने में, पहले के जमाने में लकडी थी कश्छीयां हुआ करते हैं, जिसके वह ऐसे सफर आपका जो है, काफी स्लो होता था, लेकिन ब्रिकन हेड शिप के बारे में यह मशूर है, कि वो बहुत तेज थी, फास्टर थी, काफी बड़ी थी, काफी बड़ी थी है, इसके साथ साथ इसमें कैपैसिटी थी, कि तकरीबर पांसो लोग इसमें एक साथ आ सकते थे, पहले शिप्स इतनी जादा नहीं होती, मतलब पहले शिप्स में इतनी कैपैसिटी नहीं होती थी, एक मशूर है बहुत, टाइटाने के नाम से भी एक मशूर है शिप्स क्योंकि बहुत बड़ी थी, उस पे दावा किया गया था, कि सबसे जादा पावरफुल शिप्स है उस जमाने की लेकिन उसके साथ भी हाथसा रोर्मा हुआ, सिमिलरली बरकिन हेट के साथ भी एक हाथसा रोर्मा हुआ, उस हाथसे में तक्रीबन 660 फौजी की दैथ हुई, इस तरह के तक्रीबन रात के दो बज रहे थी, और सब सकून में अपनी लाइफ शिप अपने मंजले मक्सूत की दरफ रहा था थी, निकले थे इंग्लाइंड से उसमें और और बच्चो और सोल्जर से, किसी को क्या मालूम था कि अब अगले नमही क्या होने वाला है, निकले अपने केप टाउन से 64 किलो मेटर अवे थे, 64 किलो मेटर अवे प्रॉम केप टाउन, यानि कि अपने मंजल के काफी करीब तक पहुँच चुके थे, तरह सिर्फ 64 किलो मेटर दूर थे, कि उसमें राएक के 2 पज़े की करीब, कितने वज़े राएक के 2 बज़े की करीब, यह जाहां एक चटान से तक राता है, वो चटान מת में नजर नहीं आती, यानि कि map में identify नहीं थी कि समंदर की सतय में पानी के नीचे एक ऐसी बड़ी चटान है जो कि उसकी identification पहले नहीं हूँ थी उस चटान से टक्राने की वजह से यह हुआ कि कश्टी के टुकड़ा हो गया अब उसी लम्हे में जब लोग अफरत अफरी start हुई कि मतलब यह क्या हुआ तो उसी तक्रीव में जब उन्होंने शिप को मोडने की कोशिश करी तो दूसी दफ़ा उसी चटान से टक्रा गया जिसकी वजह से शिप के दो टक्रे हो गए तक्सीम हो गई दो हिस्सों में पहला हिस्सा जो तो हमारा front पार्थ हा शिप का वह फॉरण से डूब किया बैक जो पार्था वह काफी थोई दे फ्लोट कर रहा था तो लोग जितनी बीते वह बैक साइट पे चले गए इस शिप के टक्राने की वजह से इसमें हर शिप की एक बात होती है कि उसमें लाइफ बोर्ट ज़रूर होती है कि अगर कोई प्रॉब्लम हो कुछ मुश्किल प और उन लाइफ बोर्ट की कि एक बोर्ट साथ लोगों को सिर्फ संभाल सकती थी यानि कि तीन लाइफ बोर्ट का मतलब वह सिर्फ एक सो असी लोग यानि एक सो असी लोग सिर्फ बोर्ट में सवार हो सकते थे बाकी कितने बचे आपके पास 450 लोग बचे उनके साथ किया होना है सिर्फ सार्ट ब्लोग एक सो असी लोग शिप में सवार हो सकते हैं उस सूरतिहाल में उस शिप के कैप्टन और कमांडर ने सीटन के नाम से एक मशूर है कैप्टन उन्होंने एक नारा लगाया था जो के मशूर है बर्किन हैड ट्रिल के नाम से वो नारा ये था कि वुमें एड चिल्डरन फर्स्ट यानि कि और बच्चों को पहले सवार किया जाए शिप्ट है जो कि हमारी लाइब बोर्स हमारे पास और बच्चों की जाहत किती 170 और बोर्ड में कितने हैं 180 लोग आ सकते हैं तो उस सूरत में यह हो सकता था पैनिक क्रियेट हो सकता था जैसे कि अगर हम नॉर्मल सिचुएश हमारे मर जाते हैं लोग पैरों के नीचे आके कमजोरों के साथ यह होता है कि वो पीछे रह जाते हैं और ताकतवाद हमीशा आगे निकल जाते हैं लेकिन इस शिप्ट की बढ़किन हैट की खास बात थी और स्केमरेंडर की खास बात यह थी कि उसने नारा लगाय कि और आपनी मौत का इंतिजार करनी के लिए तयार दो बरकेंड है ड्रिल का एक और मतलब है वो यह कि अपनी मौत का सामना करना और कमज़रों को पहले मौका देना कि वो अपनी जिंदगी बचा सके एक एक एक्जाम्पल हिरोइक हिरोइक एक्जाम्पल है सेल्फ सेक्रिफाइस की और डिसिप्लेन की अच्छा दोग औरतों को सवार किया गया कश्चियों को भेजा गया उसमें बाकी दस लोगों की जगा बची थी उस दस लोगों में कमजोरों को भी बिठाया गया था बाकी आपके पास 450 जो सोल्जर्स थे वह वहीं खड़े रहे शिप के अंदर ना के वह जान बचाने के लिए क्या कर सकते थे पानी में छलांग मार सकते लेकिन पानी के पास ऐसा था समंदर ऐसा था कि उसमें वाइट शार्क्स मौजूद थी तो उनके पास सिर्फ दो ही रासे थी दो रासे यह थे एक रासा यह था कि आइदर इटन बाई वाइट शार्क दूसरा वह डूबके मर जाए तो ब्रोगें हे ड्रम में एक क्यून के साथ वो उसी शिप में मोजूद रहे और जैसे ही स्पानी के अंदर गया उसी डिसिपलिन के साथ यो के लाइन भाइनाइस ख़ड़े वे ड Έयक बेर उसी के साथ वो पानी के अंदर चली गए हमीचा क कहानी में एक और आपके पास हेरोइक सेल्फ सेक्रिफाइज की एक्जैंपल है कि वह यह कि एक कमांडर जो कि शिप व्रेकेज जो कि शिप के टुकड़े हो चुके थे तो लोगों ने अपनी कुछ काफी सारे सर्वाइवर्स कहते हैं कि 24 सर्वाइवर्स मैं सर्वाइफ किये उस शिप के बाब उन्होंने किस तरह सर्वाइव किया इस तरह सर्वाइव कि शिप के टुकड़े ते व्रेकेश से उस पर अपने आपको नहोंने सपोर्ट किया पानी में थैसे तो एक कमांडर ने देखा कि दो नौजवान यंग सोल्जर पानी में डूब रहे हैं तो उस वाप दोनों कि तरफ अब धकेस अब तीनों उसे इस टुकड़े पर आ गए अगिए कि अ कमांड़ा ने किया फीलक्त तिनों को सपोर्ट नहीं कर पा तो उसने अपनी जान दी यानि कि sense व्ह sitt को पीछे किया अपने आपको अलग किया और उनों को उस पे सवाप पे ही रहने दिया और खुद डूब के मर गया अब यह दुम्हारी पास पूरी स्टोरी थी बिर्किन हैड के बारे में कि यह क्या है अब हम इसके सवालाद देखेंगे कि एक्जैम्स पॉइंट फ्यू से किस तरह के सवाल आदेगे तो अगर मैं समराइज करू स्टोरी को बिर्किन हैड एक शिप थी बिर्टिश मिलिटरी टूप शिप थी यह जा रही थी इंगलाइड से साउट अफ्रीका केप टाउं 64 किलोमीटर के फासले पे जो केप टाउं चे दूर थे कि उस वक्त एक हासा रुनमा होता है इनकी शिप बिर्किन हैड एक फत्तर से तक्रा जाती है जिसकी वजह से शिप के तो टुक्रों में एक सो असी लोग सवार होते हैं कि नजबुजब का मजाहरा करते हुए जितनी वो अपनी जान देकर 170 औरतों को बचाते हैं और अब हमेशा के लिए पानी में चले जाते हैं अब हम इसके question answer देखेंगे कि किस तरह हम इसको answer कर सकते हैं और exams में किस तरह से questions आता है